हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि Neet दो हज़ार अठारह ऑल इंडिया की expected cut off कितनी जा सकती है। आपके दिमाग में यह प्रश्न बहुत दिनों से घूम रहा होगा और आपको टेंशन भी हो रही होगी कि कट ऑफ कितनी जाएगी, मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं हो पाएगा। तो आज मैं इसी बारे में बात करूंगा। मेरा यह अनुमान है कि इस बार ऑल इंडिया की जो कट ऑफ है वो कम जाएगी और ये मैं आपको वीडियो के आगे बताऊंगा कि यह कैसे कम जाएगी। सबसे पहले मैं आपको लास्ट ईयर की कट ऑफ के बारे में बताऊंगा कि वह कितनी गई थी। लास्ट ईयर Neet दो हज़ार सत्रह में ऑल इंडिया की फर्स्ट काउंसलिंग जनरल कैटेगरी की कट ऑफ गई थी पाँच सौ पचहत्तर से पाँच सौ अठहत्तर के लगभग गई थी। आपको इसमें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमेशा ऑल इंडिया की जो फर्स्ट काउंसलिंग होती है उसकी कट ऑफ हमेशा ही हाई रहती है, पर जो सेकंड काउंसलिंग होती है उसमें कट ऑफ कम हो जाती है। तो दो हज़ार सत्रह में सेकंड राउंड की ऑल इंडिया की कट ऑफ अराउंड पाँच सौ छप्पन से पाँच सौ अट्ठावन तक गई थी। तो फर्स्ट और सेकंड राउंड की काउंसलिंग में बीस नंबर का फ़र्क आ गया था। और अब मैं आपको बताऊंगा कि इस साल की कट ऑफ क्या रह सकती है और ये कम क्यों जाने वाली है। पहले मैं आपको एक तुलना करके बताऊंगा कि इस बार रैंक में डिफरेंस क्या आ रहा है। लास्ट ईयर जिन स्टूडेंट के मार्क पाँच सौ पचास थे उनकी रैंक आ रही थी अराउंड ग्यारह हज़ार और इस बार जिन स्टूडेंट्स के मार्क पाँच सौ पचास हैं उनकी रैंक आ रही है साढ़े सात हज़ार। तो आपको पता चलेगा कि साढ़े तीन हज़ार रैंक का अंतर दिखाई दे रहा है। तो कट ऑफ कम तो जानी ही है इस बार। और अगर आप ये मानते हैं कि एक नंबर पर ढाई सौ स्टूडेंट हैं तो साढ़े तीन हज़ार स्टूडेंट्स पर आप मान के चलिए कि फोर्टीन मार्क्स कम होने वाले हैं। तो लास्ट ईयर जो सेकेंड राउंड की काउंसलिंग थी उसमें फाइव फाइव एट मार्क्स की कट ऑफ गई थी, तो आप उसमें से चौदह मार्क्स घटा लीजिए, तो आप मान के चलिए कि पाँच सौ चौवालीस नंबर इस बार कट ऑफ जाएगी। पर इस बार ऑल इंडिया की काउंसलिंग में एक बहुत अच्छा बेनिफिट ये हुआ है कि इसमें थर्ड राउंड को भी शामिल किया गया है, जो एक मॉपअप राउंड है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इससे जो ऑल इंडिया की सीट्स हैं जो वैकेंट रह जाती हैं, जिन्हें जो भर नहीं पाती और जो स्टेट कोटा में इंक्लूड हो जाती हैं, तो ऐसा अब नहीं होगा।
जो ये थर्ड राउंड की काउंसलिंग है उसमें ऑल इंडिया की सारी सीटें भर जाएंगी। और जिनके भी हाई मार्क्स हैं, लास्ट ईयर ऐसा होता था कि जिनके हाई मार्क्स हैं वो ऑल इंडिया की सेकेंड राउंड की काउंसलिंग में हिस्सा ले लेते थे और उनको कॉलेज भी अलॉट हो जाती थी, पर वह वहाँ पर एडमिशन लेने नहीं जाते थे। इससे होता क्या था कि वह ऑल इंडिया की सीट स्टेट कोटा में कन्वर्ट हो जाती थी। तो अब ये नहीं होगा। इससे कट ऑफ आप मानकर चलिए कि चार नंबर और कम हो जाएगी। तो मेरा मानना है कि इस बार ऑल इंडिया की कट ऑफ पाँच सौ चालीस के करीब रहेगी या इससे भी कम रहेगी। और आप मेरी बात का विश्वास इसीलिए कर सकते हैं क्योंकि मैंने भी लास्ट ईयर ही Medical college में एडमिशन लिया है और मैंने भी काउंसलिंग में पार्ट लिया था, तो मुझे पता है कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी जा सकती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और मैंने इस वीडियो में जो बातें कही हैं उसके बारे में आपकी क्या राय है उसके बारे में कमेंट भी करके बताएं। Thank you.